हमारे साथ जुड़े रहने के लिए Info Tube यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही इस बेल आइकन को दबाना मत भूलिए।
इस वीडियो में आपको सिखाने वाला हूं google pay se redeem code kaise banaye। दोस्तों अगर आप भी google pay की मदद से redeem code बनाना चाहते हैं प्ले स्टोर का, लेकिन अगर आपको पता नहीं है google pay की मदद से redeem code kaise बनाया जाता है, तो फिर इस वीडियो को ध्यान से लास्ट तक देखते रहिए। आज के इस वीडियो में मैं आपको इसी के बारे में बताने वाला हूँ। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल Info Tube में। तो दोस्तों चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों google pay की मदद से redeem code बनाना काफ़ी ज़्यादा आसान है, बस आपको वीडियो को ध्यान से लास्ट तक पूरा देखना है। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए मैं आपको बताता हूँ कैसे आप google pay की मदद से redeem code बना सकते हैं। सबसे पहले तो आपको यहाँ पे google pay को ओपन कर लेना है। उसके बाद कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पे आने के बाद redeem code बनाने के लिए आपको यहाँ पे हल्का नीचे के साइड में जाना है। जैसे आप यहाँ पे नीचे के साइड में आते हैं आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा बिल एंड रिचार्जेस नाम का। यहाँ पे आपको नीचे के साइड में जो ऑप्शन देखने को मिल रहा है सी ऑल का, इस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे जैसे आप क्लिक कर देते हैं आपको नीचे के साइड में चले जाना है और यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा google pay नाम से कुछ इस प्रकार से। सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है। अगर आपके google pay के अंदर कुछ इस प्रकार से ऑप्शन नहीं आ रहा है तो डायरेक्ट आप सर्च करके भी आ सकते हैं। ऊपर के साइड में सर्च वाले बॉक्स पे क्लिक कर दीजिए और यहाँ पे आपको लिखना है प्ले स्टोर। यहाँ पे जैसे आप लिखते हैं प्ले स्टोर, यहाँ पे प्ले स्टोर लिखने के बाद आपके सामने आ जाएगा यहाँ पे play store recharge code. Simply आपको इस पर क्लिक कर देना है। ये दो तरीका से आप ये वाले ऑप्शन पे आ सकते हैं जहाँ पे लिखा हुआ है Google Play Store recharge code. अब यहाँ पे जैसे आप आ जाते हैं नीचे के साइड में बाई का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे जितना रुपया का भी आप redeem code बनाना चाहते हैं उतना रुपया डाल दीजिए। मिनिमम आप यहाँ पे दस रुपया का redeem code बना सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा आप यहाँ पे पाँच हज़ार रुपया तक का redeem code बना सकते हैं। हम यहाँ पे दस रुपया डाल देते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे ये वाला बटन पे ओके वाला बटन पे क्लिक करना है और यहाँ पे सिंपली आपको अपने बैंक अकाउंट से अपने यूपीआई से जो है पे कर देना है। पे वाला बटन पे क्लिक कर दीजिए और यहाँ पे कंफर्म परचेज वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए और यहाँ पे आपको अपना यूपीआई पिन डाल देना है। चलिए यहाँ पे हम अपना यूपीआई पिन डाल देते हैं। यूपीआई पिन डालने के बाद आपको सिंपली ओके वाला बटन पर क्लिक कर देना है और फाइनली यहाँ पे आपका जो है redeem code बन के रेडी हो जाएगा, यानी कि गूगल प्ले स्टोर से आपको redeem code मिल जाएगा। यहाँ पे हमारा जो है, अ, पेमेंट हो गया। अब पेमेंट करने के बाद डायरेक्ट आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको redeem code देखने को मिल जाएगा जहाँ पे लिखा हुआ है रिचार्ज कोड, और ये कोड आपके मैसेज में भी आ जाता है और आपके ईमेल आईडी पे भी आ जाता है। कुछ देर के बाद आप डायरेक्ट यहाँ पे google pay ओपन करेंगे तो यहाँ पे डायरेक्ट आपके सामने यूज़ कोड का ऑप्शन आ जाएगा, इस पर क्लिक करना है आपको और यहाँ पे डायरेक्ट आपको कंफर्म पे क्लिक कर देना है। डायरेक्ट आपको google pay का रिचार्ज कोड आपके प्ले स्टोर में ट्रांसफर हो जाएगा। वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक करना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।